वीडियो क्लास, welcome back to my channel students, यह वीडियो क्लास से 9 क्लास के स्टुडेंट्स के लिए है, वीडियो में हम लोग नौटिस को लिखना सीखेंगे, तुछ से पहले question को समझना अकमपल सरी है, जैसे यहाँ दे रखा है, write out a notice लिखना है, for your school, अपने school के लिए, notice board के लिए, invite करते टॉपिक या दे रखा है आप लोगों को fancy dress competition तो आप लोग भी इस तरह अपने exam में question को समझेंगे जैसे अभी आप लोगों ने यहां समझा है तो students notice लिखने के लिए सबसे पहले एक box को ready किया जाता है जैसे यहां पर box पना हुआ है इसके बाद आप लोग capital letters में लिखेंगे notice N-O-T-I-C-E then उसके बाद finally start करेंगे the cultural society यानि हमारे science critic society of the school is holding जो cultural society है उसने decide करा है कि वो fancy dress competition को organize कर रही है तो student जब भी question में यह नहीं लिखा गया हो कि इसे कोन organize कर रहा है या इसे किसके दुआर उद्गाटिट किया जा रहा है तो आप लोग cultural society लिख करके छोड सकते हैं यह किसी भी notice के लिए है two of fancy dress competition for students students के लिए competition को ready किया जा रहा है all classes on the occasion of republic day celebration तो एक celebration नेम भी आप लोग लिख सकते हैं जैसे आते रख है republic day celebration पर सभी classes के लिए से organize किया जा रहा है those desiring to participate in the competition यानि जो भी students इसके लिए चुक है participate करने के लिए competition में उनसे request किया जा रहा है I requested to send your name यह अपना नेम बेच दे to the undersigned by January 31 अब understand कौने students यानि जो यहाँ पर नाम दे रखा होता है जो secretary होते हैं तो आप लोग date present के mention कर सकते हैं जैसे आज 7 November है तो आप लोग 7 November लिख करके छोड़ सकते हैं लास में आप लोग नाम लिखेंगे जो भी question में नाम given था राजिव शर्मा उसके बाद अपनी position लिखेंगे कि आप secretary है तो students इसी rule को follow करते हुए एक proper notice ready होता है उम्मीद है आप लोगों ने सभी rule को follow करा होगा नेक्स वीडियो में हम लोग आगे के notice को समझेंगे थैंक्स पूर वाचिंग